Maldives को ठोकने के लिए भारत नया खेल करने वाला है, क्योंकि Maldives की हरकत अब पानी के स्तर से ऊपर जाने जैसा है। जी हां, Maldives ने चीन की स्पाई शिप को सीधी एंट्री देकर भारत से बड़ी दुश्मनी मोल ले ली है। चीनी स्पाई शिप आखिरकार Maldives के पोर्ट तक पहुंचने के लिए तैयार है और यहां पहुंचने के साथ ही वो करेगा अपना वो काम जिसकी चर्चा चारों तरफ है। श्रीलंका के बाद Maldives में अपने जासूसी जहाज को भेजकर चीन निश्चित ही भारत पर नजर रखना चाहता है, लेकिन भारतीय नौसेना की नजरों से वो बच जाएगा, ये उसकी गलतफहमी है। कूटनीतिक स्तर पर Maldives जो भुगतेगा सो भुगतेगा, लेकिन चीन को भी नहीं बख्शा जाएगा। बता दें, Maldives के राष्ट्रपति mohamed muizzu दोगली नीति को अपनाकर भारत के साथ दुश्मनी करके बड़ी गलती कर रहे हैं। पहले वो कहते हैं कि वो अपनी धरती पर विदेशी मिलिट्री को मौजूद नहीं रहने देंगे, दूसरी तरफ वो चीन के जासूसी जहाज को अपने देश में आने की इजाजत दे देते हैं। Maldives के राष्ट्रपति mohamed muizzu ने दावा किया कि उनके देश में किसी विदेशी मिलिट्री की मौजूदगी नहीं होगी। उन्होंने कहा कि हम अपनी ताकत बढ़ा रहे हैं, जल्दी एक समय ऐसा आएगा जब हमें किसी विदेशी मिलिट्री की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही कोई विदेशी सेना यहाँ होगी। लेकिन ये Maldives के दोगलेपन का स्पष्ट नजारा है। मुइज्जू का मन है कि वो पूरे Maldives पर समुद्री, हवाई और जमीनी स्तर पर अपनी ताकत बनाए रखे, इसलिए वो अपनी समुद्री इलाके का अंडर वाटर सर्वे कराना चाहता है और यही कारण है कि मुइज्जू अब चीन का रुख कर रहे हैं। Maldives से भारतीय सेना की पहली खेप 10 मार्च तक वापस आ जाएगी, बाकी के 10 मई तक। फिलहाल 88 भारतीय सैनिक Maldives में मौजूद है, जो वहां पर हेलीकॉप्टर्स और एयरक्राफ्ट की उड़ानें संचालित कर रहे हैं। लेकिन ये राहत और बचाव कार्यों के लिए है जो वहां पर पिछले कई सालों से चल रहा है। Maldives ने चीन के जासूसी जहाज जियांग यांग होंग 3 को अपने देश में आने की इजाजत दे दी है, जो अब Maldives पहुंच चुका है। इसे चीन का रिसर्च वेसल कहा जाता है। उसे अपने देश आने की अनुमति 23 जनवरी 2024 को Maldives ने दी थी। अभी जासूसी जहाज Maldives की राजधानी माले पहुंच जाएगा। उसे 3 दिन पहले ही श्रीलंका से भगाया गया था और अब वो श्रीलंका से दूर Maldives पहुंचेगा। भारत के कहने पर श्रीलंका ने चीनी शिप को तो भगा दिया, लेकिन Maldives, जिसका झुकाव चीन की तरफ है, वो ऐसा नहीं करने वाला। दावा किया जा रहा है कि Maldives की सरकार की तरफ से चीन का जासूसी जहाज Maldives में रहते समय कोई रिसर्च नहीं करेगा, लेकिन इस बात से भारत और दुनिया एकदम सहमति नहीं रखती। चीन की आदत है धोखा देना, और लिहाजा वो यहाँ भी धोखा देगा। वो Maldives से ये समुद्री जहाज का काम जरूर करेगा। हालांकि भारतीय नौसेना की पैनी नजर उस पर रहेगी।
चीन का ये जहाज माले क्यों जा रहा है, इसकी असली वजह तो किसी को नहीं पता, लेकिन भारतीय नौसेना नजदीक से इस जहाज पर नजर रख रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.